क्या आप सोच सकते हैं कि भारत और Pakistan की टीमें Pakistan की जमीन पर आमने सामने होंगी? वसीम अकरम ने एक ऐसा बयान दिया है जो हर भारतीय और पाकिस्तानी cricket फैन का दिल जीत सकता है। आखिरकार क्या 2025 की ChampionsTrophy भारत Pakistan के रिश्तों में एक नया मोड़ ला सकती है? जानिए इस बयान के पीछे की पूरी कहानी। वसीम अकरम ने एक बड़ा बयान दिया है और ये भारतीय cricket फैंस के लिए भी काफी अहम है। Pakistan के सुल्तान ऑल ऑफ स्विंग वसीम अकरम ने उम्मीद जताई है कि भारत 2025 में Pakistan में होने वाली ChampionsTrophy में हिस्सा ले सकता है। जी हां, दोनों देशों के बीच तनावपूर्ण राजनीतिक हालात के बावजूद अकरम को भरोसा है कि खेल के माध्यम से रिश्तों में सुधार लाया जा सकता है। वसीम अकरम ने कहा है कि cricket को राजनीति से अलग रखना चाहिए। उनके मुताबिक cricket ही वो जरिया है जो दोनों देशों के लोगों को करीब ला सकता है और एक दोस्ताना माहौल बना सकता है। अब सवाल यह है कि क्या वाकई भारत Pakistan जाकर ChampionsTrophy में हिस्सा लेगा और क्या ये दोनों देशों के रिश्तों को एक नई दिशा दे सकता है? cricket फैंस के लिए ये एक सपना सच होने जैसा होगा, क्योंकि भारत और Pakistan के मैच हमेशा से ही रोमांच से भरपूर होते हैं। तो दोस्तों, आप इस पर क्या सोचते हैं? क्या आपको लगता है कि भारत को Pakistan में जाकर खेलना चाहिए? अपनी राय हमें नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ऐसी ही बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए क्रिक इन्फो के साथ।